हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम लॉगआउट या फिर Sign Out कर सकते हैं, वो भी हमारे Google Drive से, अपने किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम से। विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम हो, windows 10 हो, windows 11 हो, 7 हो, या फिर कोई भी अन्य ऑपरेटिंग सिस्टम हो, जैसे कि Mac का हो या फिर लिनक्स का कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, वहाँ से भी सेम प्रोसेस से हम लॉगआउट हो सकते हैं। तो चलिए अपने वीडियो की ओर। तो सबसे पहले क्या कीजिए, आप यहाँ पे जाइए और यहाँ पे शो हिडन आइकॉन्स होगा, तो यहाँ पे आपको Google Drive दिखाई दे रहा है, ये देखिए नहीं दिखाई दे रहा होगा, तो आप स्टार्ट में जाइए और यहाँ पे Google Drive टाइप कीजिए। Google Drive टाइप करने के बाद यहाँ पे Google Drive को सर्च कीजिए। Google Drive को सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको Google Drive मिल जाएगा, तो Google Drive के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। Google Drive को क्लिक करने के बाद कुछ वक्त का समय लगेगा, उसके बाद यहाँ पे शो नोटिफिकेशन में आपके Google Drive शो आइकॉन्स में आपका Google Drive दिखाई देने लगेगा। तो यहाँ पे Google Drive दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है, लेफ्ट क्लिक नहीं करना, राइट क्लिक करना है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो यहाँ पे सेटिंग्स का या फिर गियर का आइकॉन होगा, इस सेटिंग्स के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे प्रिफरेंसेस आएगा, प्रिफरेंसेस के ऊपर आपको क्लिक करना है। प्रिफरेंसेस के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे नो थैंक्स कुछ आएगा, उसको नो थैंक्स ही करने हैं। तो यहाँ पे एक बार फिर से यहाँ पे ऊपर में सेटिंग्स का आइकॉन दिखाई देगा, सेटिंग्स के आइकॉन को फिर से एक बार क्लिक करना है। तो यहाँ पे डिस्कनेक्ट अकाउंट का ऑप्शन आएगा, तो डिस्कनेक्ट कर लीजिए, डिस्कनेक्ट फ्रॉम अकाउंट, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और डिस्कनेक्ट कर लीजिए। डिस्कनेक्ट करने के बाद ये कुछ समय लगेगा, उसके बाद फिर से एक ऑप्शन आएगा, तब तक आप जरा वेट कीजिए। तो ये गेट स्टार्टेड के लिए पूछ रहा है, ये पूछ रहा है कि दूसरा कोई अकाउंट आपको डालना है या नहीं। अगर आप कोई दूसरे अकाउंट ईमेल से लॉगिन करना चाहते हो तो यहाँ से गेट स्टार्टेड को जाके लॉगिन कर सकते हैं। मैं नहीं चाहता तो मैं इसे क्लोज कर लूँगा और इसको एग्जिट कर लूँगा। तो इस तरह से आप लॉगआउट या फिर Sign Out कर सकते हैं अपने Google Drive से अपने अकाउंट को, वो भी किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में, विंडोज, Mac, लिनक्स, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना कभी भी मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।